नमस्कार साथियों, स्वागत और अभिनंदन आप सभी का। साथियों, आज इस कैप्सूल के बारे में चर्चा करेंगे। अब लगातार आपके इस 2022 का अंतिम माह भी है दिसंबर, तो लगभग सारी ये जो चर्चा है वो दिसंबर माह और उसके इर्द गिर्द कुछ और महत्वपूर्ण बिंदुओं से संबंधित रहने वाली है, आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो मंथ की शुरुआत भी हुई, वो भी एक योजना के साथ। कौन सी? देखिए, मुख्यमंत्री लघु वाणिज्यिक वाहन स्वरोजगार योजना। कौन सी है? मुख्यमंत्री लघु वाणिज्यिक वाहन स्वरोजगार योजना। क्या है वो पूरी चर्चा करते हैं। सबसे पहले तो ये जो आपके सामने है मुख्यमंत्री लघु वाणिज्यिक वाहन स्वरोजगार योजना, इसकी शुरुआत, तो इसकी जो शुरुआत है वो हुई है आपके 1 दिसंबर 2022 को। किनके द्वारा इसकी शुरुआत की गई? तो उद्योग व वाणिज्य विभाग की जो मंत्री है आपके श्रीमती शकुंतला रावत जी, इनके द्वारा इस स्वरोजगार जो है आपके मुख्यमंत्री लघु वाणिज्यिक वाहन स्वरोजगार, इसकी शुरुआत की गई। ठीक है, इस योजना को कौन सा विभाग संचालित करेगा? तो उद्योग व वाणिज्य विभाग। अब आप कहेंगे सर ये योजना क्या है? तो इस योजना के तहत ये कहा गया है कि युवाओं को स्वरोजगार, मतलब यदि कोई युवा स्वयं का रोजगार करना चाहता है तो वही स्वरोजगार के अवसर के रूप में छोटे कॉमर्शियल वाहन खरीदने पर अनुदान दिया जाएगा। यदि कोई ऐसे युवा जो स्वयं का रोजगार करना चाहते हैं और वो भी वाहन के माध्यम से, तो सरकार, यदि वो युवा वाहन खरीदना चाह रहा है तो सरकार उसको वाहन खरीदने पर जो अनुदान देगी वही है आपके मुख्यमंत्री लघु वाणिज्यिक वाहन स्वरोजगार योजना। लेकिन इसके अंदर लाभ कौन है? तो पहले आओ पहले पाओ की तर्ज पर सबसे प्रथम जो 3300 व्यक्ति होंगे उनको इस योजना का लाभ मिलेगा। और जो लाभार्थी हैं वो सबसे पहली बात तो राजस्थान का नागरिक होना चाहिए और उसकी जो एज है वो 18 से लेकर 45 वर्ष की आयु। क्लियर है ये? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात आपके लिए कि मुख्यमंत्री लघु वाणिज्यिक जो वाहन स्वरोजगार योजना है इसकी शुरुआत 1 दिसंबर 2022 को उद्योग व वाणिज्य विभाग जो मंत्री हैं श्रीमती शकुंतला रावत जी, इनके द्वारा। कौन सा विभाग इस योजना को संचालित कर रहा है? तो उद्योग व वाणिज्य विभाग। ये योजना क्या है? तो ऐसे युवा जो स्वयं का रोजगार करना चाहते हैं वाहन के माध्यम से, तो सरकार वो जो युवा वाहन खरीदेगा उसके अंदर अनुदान देगी, लेकिन पहले कितने व्यक्तियों को, केवल 3300 व्यक्तियों को, पहले आओ पहले पाओ की तरज पर। और राजस्थान का नागरिक होना चाहिए और एज कितनी होनी चाहिए, 18 से लेकर 45 वर्ष की। ये एक योजना है। तो आपके लिए क्वेश्चन बन सकता है, एक तो ये कि प्रथम कितने व्यक्तियों को लाभ दिया गया, या फिर ये लाइन देकर पूछ लेगा कि युवाओं को स्वरोजगार के अवसर के रूप में वाहन खरीदने पर सरकार द्वारा जो अनुदान दिया जाता है वो कौन सी योजना है, तो मुख्यमंत्री लघु वाणिज्यिक वाहन स्वरोजगार योजना इंपॉर्टेंट है। अगली, अगली एक आपके फिर एक बार चर्चा में आई, कौन? I am शक्ति उड़ान योजना। नाम आते ही पता चल गया, I am शक्ति उड़ान योजना का मतलब इंदिरा महिला शक्ति उड़ान योजना। ये योजना क्या है, तो आप सब जानते हैं कि महिलाओं व बालिकाओं को जो निःशुल्क सैनिटरी नैपकिन जो पेड उपलब्ध करवाए जाते हैं वो योजना है I am शक्ति उड़ान योजना। आप कहेंगे सर वापस चर्चा में क्यों आई? देखिए पहली बात तो इसकी जो शुरुआत है वो तो 19 दिसंबर 2021 को, सेकंड जो चरण है वो आया था आपके 26 अगस्त 2022 को, ठीक है। शुरुआत 21 में हुई थी, दूसरा चरण आपके 22 में। इसी I am शक्ति उड़ान योजना जो कि आपके महिलाओं व बालिकाओं को निःशुल्क सैनिटरी नैपकिन उपलब्ध करवाती है, इसी के तहत राजीविका द्वारा, किसके द्वारा? राजीविका संस्था है ना, इसके द्वारा, जिसके ब्रांड एम्बेसडर आपके रूमा देवी जी हैं, तो इनके द्वारा राज्य की जो पहली सैनिटरी पेड यूनिट है, मतलब राजस्थान के अंदर अब ये जो I am शक्ति उड़ान योजना के तहत जो निःशुल्क सैनिटरी नैपकिन पेड दिए जाते हैं, ये बनाने वाली जो यूनिट है वो पहली कहां पर स्थापित की है, तो याद रखना वीरवाड़ा सिरोही में। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट बनेगा कि राजीविका संस्था द्वारा राज्य की पहली सैनिटरी पेड यूनिट कहां पर स्थापित, तो वीरवाड़ा सिरोही, याद रखिएगा। अच्छा, ऐसा भी पूछा, पूछा जा सकता है, I am शक्ति उड़ान योजना के तहत दिए जाने वाले निःशुल्क सैनिटरी नैपकिन की राज्य की पहली यूनिट वीरवाड़ा सिरोही में स्थापित की गई, कौन सी संस्था के सहयोग से, तो याद रखिएगा Rajeevika. Very very important question बनता है यहां से ये, ठीक है। नेक्स्ट आगे अगला, अभी एक दिसंबर को आपके कौन सा, तो आप कहेंगे सर विश्व एड्स दिवस मनाया गया था, तो उसकी थीम क्या रखी गई थी, वो थोड़ा इंपॉर्टेंट बनता है कि इसकी थीम थी समानता। बस ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है कि अभी हाल ही के अंदर 1 दिसंबर 2022 को विश्व एड्स दिवस के तहत थीम क्या थी प्रदेश में, तो याद रखिएगा समानता, ठीक है। एक आपके राज्य स्तरीय कला उत्सव का शुभारंभ किया गया था राज्य स्तर पर, राज्य स्तर पर जो कला उत्सव का है वो शुभारंभ दो दिवसीय, वैसे कितने दिवसीय? दो, यानी कि दो और तीन दिसंबर 2022 को यह आपके उत्सव चला है, जिसकी शुरुआत दो दिसंबर और अगले एक और दिन तीन दिसंबर, दो दिवसीय था ये। कहां पर? तो याद रखिएगा मंडोर जोधपुर। मंडोर के अंदर आपके राज्य के बालिका जो स्कूल है ना, वहां पर इसका शुभारंभ किया गया था। किसने किया था? तो याद रखिएगा शिक्षा मंत्री बीडी कल्ला द्वारा, बुलाकीलाल कल्ला द्वारा। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन बन सकता है कि हाल ही में राज्य स्तरीय कला उत्सव का शुभारंभ जो दो दिवसीय था वो मंडोर जोधपुर के अंदर किन के द्वारा किया गया? क्योंकि मंडोर जोधपुर आते ही हमारा नाम सीएम साहब की ओर जाएगा, लेकिन शिक्षा मंत्री किसके द्वारा? बीडी कल्ला द्वारा। ठीक है, एक आपके कुंभलगढ़ महोत्सव का आयोजन हो रहा है फिलहाल एक से लेकर तीन दिसंबर 2022 पर्यटन विभाग द्वारा। तो अच्छा क्वेश्चन बन सकता है कि कुंभलगढ़ महोत्सव का आयोजन किस माह में होता है? याद रखिएगा दिसंबर में। ये क्वेश्चन बनते हैं। चलो कल कल फिर सेशन रख ही देते हैं। अभी तक जितने जो महोत्सव हुए हैं, कौन सी डेट को कहां से लेकर कितने हुए हैं, वो सारा कुछ, ठीक है। तो एक दिसंबर को ये आपके राज्य कला उत्सव हो गया दो दिसंबर को, और ये आपके एक से लेकर तीन दिसंबर तक कौन सा है? कुंभलगढ़ महोत्सव, ठीक है। अब देखिए इसके अलावा ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, एग्जाम में आना ही आना है, फिक्स है। अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस, आप सब जानते हैं कि ये जो अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस है ये कब मनाया गया था? तो याद रखिएगा तीन दिसंबर को। कब मनाया गया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तीन दिसंबर को। उसी के तहत दिव्यांगजन सशक्तिकरण के लिए अलवर को मिला वर्ष 2022 का सर्वश्रेष्ठ जिले का पुरस्कार। अच्छा, पूरे भारत में याद रखिएगा, ऐसा नहीं है कि राजस्थान के अंदर सर्वश्रेष्ठ जिला, पूरे भारत में दिव्यांगजन सशक्तिकरण के लिए अलवर जिले को मिला है 2022 का सर्वश्रेष्ठ जिले का पुरस्कार। और अलवर जिले के जो जिला कलेक्टर हैं डॉक्टर जितेंद्र कुमार सोनी साहब, इनकी तो बात ही क्या करें, जिस जिस जिले में जाते हैं वहां वहां छा जाते हैं। बहुत हमारे राजस्थान में ऐसे ही कलेक्टर साहब की आवश्यकता होती है। को राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने प्रदान किया। ये लाइनें दोनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस के तहत दिव्यांगजन सशक्तिकरण के लिए राजस्थान के किस जिले को 2022 का सर्वश्रेष्ठ जिले का पुरस्कार मिला? तो याद रखिएगा अलवर को। अलवर के जिला कलेक्टर कौन? याद रखिएगा डॉक्टर जितेंद्र कुमार सोनी जी। अच्छा, आपको पता होगा कि अलवर जिले के अंदर दिव्यांगजन में सुधार करने के लिए एक अभियान भी चला था, याद रखिएगा सक्षम अभियान, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। सक्षम, सक्षम जो अभियान है उसका संबंध किससे? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा दिव्यांगजन से।
और किस जिले से? तो याद रखिएगा अलवर के अंदर। ठीक है, तो ये तो नोट ही कर लीजिए आप कि दिव्यांगजन सशक्तिकरण के लिए राजस्थान के कौन से जिले को सर्वश्रेष्ठ जिले का पुरस्कार मिला? अलवर। और कलेक्टर साहब का भी नाम जरूर याद रखिए। किन के द्वारा दिया गया? तो आप देख पा रहे हैं हमारे राष्ट्रपति महोदया श्रीमती द्रौपदी मुर्मू द्वारा। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। चलिए नेक्स्ट, अगला आपके देखिए खान विभाग से संबंधित एक इंपॉर्टेंट स्थल है, क्योंकि अभी विगत एग्जामों के अंदर हम देखते हैं कि लगभग कुछ ऐसे स्थान पूछे जाते हैं जो आपके बिल्कुल नए आते हैं। जैसे देखिए भीलवाड़ा के चांदगढ़, अभी हाल ही के अंदर ऐसा आपको क्वेश्चन मिलता है कि अभी हाल ही के अंदर चर्चा में चांदगढ़ स्थान जहां से लोहे अयस्क के साक्ष्य मिले, किसके मिले थे? लोहे अयस्क के साक्ष्य। इसका संबंध किस जिले से है? तो ये भीलवाड़ा का एक स्थान है। कौन सा? चांदगढ़, याद रखिएगा। देखिए यहां पर लिख रखा है भीलवाड़ा के चांदगढ़ में लोहे अयस्क, ठीक है, ये अच्छे संकेत हैं। तो ये थोड़ा सा स्थान याद रखिएगा, भीलवाड़ा का जो चांदगढ़ है यहां से हमें लोहे अयस्क के साक्ष्य मिले हैं, इंपॉर्टेंट। ठीक है, नेक्स्ट अगला देखिए राजकाज को वर्ष 2022 का स्कोच सिल्वर अवार्ड, ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। आप जानते हैं लगभग हमारे राजस्थान के जो कोई विभाग या पोर्टल रहता है, जब भी उसको कोई अवार्ड मिलता है तो वो आपके चर्चा के अंदर आ जाता है। इंटीग्रेट, इंटीग्रेटेड राज ई ऑफिस, यानी कि राजकाज को वर्ष 2022 का क्या मिला है, याद रखिएगा स्कोच सिल्वर अवार्ड। तो ये केवल वन लाइनर क्वेश्चन बनेगा आपके लिए, इतना ही, ठीक है। चलिए अगला वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हमारे राजस्थान हमारे प्रदेश के अंदर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की जो ब्रांड एम्बेसडर है अवनी लेखरा जी, इनको याद रखिएगा, इनको para sport person of the year award से सम्मानित किया गया है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपको पूछा जाएगा। राजस्थान की वह पैरा खिलाड़ी जिसे हाल ही के अंदर 2022, 2022 में para sport person of the year award से सम्मानित किया गया, अवनी लेखरा जी, जो आपके किसके ब्रांड एम्बेसडर हैं, तो ये देखिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की ब्रांड एम्बेसडर कौन, अवनी लेखरा। आप सब जानते हैं ये एक पैरा खिलाड़ी है, शूटिंग से संबंधित है ये, ठीक है। तो एक तो याद रखिएगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये award para sport person of the year, ठीक है, एक तो ये अवार्ड याद रखना है। एक आपको ये राजकाज को वर्ष 2022 का स्कोच सिल्वर अवार्ड मिला है, ये तो आपके भीलवाड़ा का स्थान है ही। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस के अवसर पर अलवर जिले को पूरे देश के अंदर सर्वश्रेष्ठ जिले का पुरस्कार, कौन सा अभियान, याद रखिएगा सक्षम अभियान। और बाकी ये कुछ महत्वपूर्ण बातें और ये योजनाएं, ठीक है। तो आज का ये था हमारा एक कैप्सूल। कल फिर इसी प्रकार के कुछ और महत्वपूर्ण बातों के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।